शिवहर शंकर नमामी शंकर शिवशंकर शंभो हेगिरी जापति भवानी शंकर शिवशंकर शंभो शिवहर शंकर नमामी शंकर शिवशंकर शंभो श्रीनाच्ट जी गुरुजी को अलख आदेश, महभगवती को अलख आदेश, राँची वाले भ airlब बाबा को अलख आदेश. आदिनाथ जी जब नवनाथ प्रणाम करते हैं या नवनाथ स्वरूप का जाप करते हैं तो उसमें पहला जो वाक्य है वो है ओमकार स्वरूप आदिनाथ बोलिए मतलब जो ओमकार के जैसा है जो ओमकार है वही आदिनाथ है वही आदिपुरुश है वही शिव है वही शंकर है वही महादेव है वही महाकाल है जो हम बोलते हैं पुर्शाय विद्महे महादेवाय धीमही तन्नोर उत्रह प्रचोदयात आकाशे ताड़का लिंगम पाताले हटिकेश्रम रित्युलो के महा कालम सर्वलिंगम नमोस्तु दे नाम जितने लेलो लेकिन है वही क्योंकि वही ओमकार है और सबकी उत्पत्ति उनसे ही हुई है अंत भी सबका उन्हीं से है एक विशय है जो ओम है वो तीन शब्द का होता है अ ओ और मा अ मतलब प्रणव रूप उत्पत्ति उमकार शरूप आदिनाद शुक्ष्ण सरूप में उ में प्रणव सरूप में वो भरन पोशन करते हैं और मा जो प्रणव सरूप है उसमें वो संघार करता हो जाते है रूद रूप में आ जाते है तो तीनो रूप महादेव का है आपका उदय आपका भरन पोशन और आपका अंत तीनो महादेव के हाथ में होता है आदि पुरुष के हाथ में होता है जो पहले नाथ जिन्होंने दत्तत्रे भगवान से साधनाई ली त आदेव तो ना आधी है ना अंत है उसका लेकिन जो स्वरूप देखते हैं वो आदीनाथ जी काहीं स्वरूप होता हैं तो जब जीवन में बहुत विसंपर स्थिति आ जाए तो बहुत जादा हम लोग सोचने लगते हैं कि ये टंत्र करें यह यह विवस्था करें, यह विधी करा ले, यह पूजा करा ले, लेकिन अगर सबसे निम्नस्तर से शुरू करें, जो कि सबसे उचा होता है, शुन्य सबसे बड़ा होता है, तो शायद जीवन में कभी परिशानी नहीं रहे, एक औसकाम रेजर का एक कोट है, जो कि बहुत सारी आर्मी आर्मी वाले लोग यूज करते हैं, उसको कहते है कीप इट सिंपल, तो वैसे ही जब समस्या में घिरे हुए रहें आप लोग, तो कीप इट सिंपल, जो इलाज है वो बड़ा सिंपल होगा, क्या करना है, सिर्फ एक जाप करिये रोज, एक जाप जिससे सारी समस्याओं का आपका समधान होगा, महादेव का एक तस्वीर रख लिजे, आदिनाजी का एक तस्वीर रख लिजे, और उसके बाद उसको धूप, दीप, नवेद, गंद और पुश्प, इत नमस्ते विश्वरूपाय, विश्व वातिताय, ते नमह, पुत्पत्ति, स्थिती, सम्हार, कारिने, कलेश हारिने, नमस्ते देवदेवेश, नमस्ते परमात्मने, योग, मार्क, कृते तुभ्यम, महायोगेश्वराय, ते नमस्ते परिपूर्णाय, जगदानंद, हेतवे हाज जोड करके इस मंत्र को बोल करके और उसके बाद आदिनाज जी को बुलाना है स्थल पर मतलब उनका आवाहन करिएगा आवाहन करने के बाद इनका एक गायत्री मंत्र है ठीक है इस गायत्री मंत्र का रोजाना कम सकम एका 108 बार जाप हम सभी को करना चाहिए क्यूं एक तो वो सही है वो लोग जो की परिशानी में फसे हैं लेकिन इस गायत्री मंत्र को जगने से कुंडलेनी का जागरन होता है जो आपकी कुंडली कुंडलेनी शक्ती है अगर वो बैठी हुई है तो वो इस गायत्री मंत्र से उपर के और बढ़ने लगती है क्योंकि शेशनाग नीलकंट के कंट्रोल में रहते हैं, ठीक है, तो इस मंदर का आप लोगो जाप करना, मैं गाहितरी मंदर बताता हूँ, जो आदीनाथ का गाहितरी मंदर है, ओम, रिम, श्रिम, आम, आदीनाथाय विदमहे, ओमकार स्वरूपाया, धीमही, तन्नो निरंज प्रचोदयाद, फिर से सुनिए, ओम, रिम, श्रिम, आम, आदीनाथाय विदमहे, ओमकार स्वरूपाया धीमही, तन्नो निरंजन प्रचोदयाद, फिर से एक बार सुनिए, ओम, रिम, श्रिम, आम, आदीनाथाय विदमहे, ओमकार स्वरूपाया धीमही, तन्नो निरंजन प्रचोधयाद, इस मंतर का आपको रोज आवाहन के बाद 108 जाप करना है, जो बीज का जाप नहीं करते हैं या नहीं करना चाहते हैं पुन रुपे जो ग्रियस्थ है जो सिर्फ अपने कष्चों के निवारन के लिए इसका जाब करना चाहते हैς वो कर सकते हैं ओमकार आधि नाथाय नमह जो material life है वो तो बढ़िया हो गई उसके साथ-साथ आपका जो साधना का जीवन जो आपका ध्यान करने का है जो आपका तपस्या करने का जीवन है जिसमें आपको शक्ती मिलेगी manifestation की वो शक्ती इस मंत्र से आप लोगों को मिलेगी तो आप में से जो लोग थोड़े भी परिशान है ये ऐसा मंत्र है जिसको देव, दानव, असुर मनुष्य सब करते है तो इसको आप लोग भी करना चाहिए बहुत चीज़ों को गुप्त रखा कि आम जन मानस के लिए मैं कुशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों तक एक करके पहुचा हूँ आज के लिए इतना ही साधना शिविर 24-25 को है सीट मैंने बढ़ा दी है तो जिनको भी साधना शिविर में आना है वो वेबसाइट पे जा करके रेजिस्टेशन करा सकते है साधना का बेसिक सीखना है वो मेरा पेट बॉट्स अग्रूप है नमबर है 9431188585 इस पर मेसेज करिए उसके पेट ग्रूप में रेजिस्टर हो जाई साधना का बेसिक सीखे अपॉइंटमेंट लेने के लिए www.aghurtantarhasa.xyz पर लॉग इन कीजिए उसमें अपॉइंटमेंट सेक्षिन है अपॉइंटमेंट आपको हासी ले सकते हैं परिफून और खुश रखे आप सभी को आदेश आदेश अलाग दानेश